तो हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने भी एक कंप्यूटर ले लिया है, वो नया हो या पुराना हो, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप उसको कैसे सेट कर सकते हैं। मीन्स कंप्यूटर में कुछ चीज़ें होती हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या-क्या चाहिए होता है। या अगर आप कंप्यूटर ख़रीदने वाले हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए काम की होने वाली है। उसके साथ आपको क्या-क्या ख़रीदना है वो मैं आपको बताऊंगा और वो फिर आप उसको सेट कैसे कर सकते हैं वो भी बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो ज़्यादा लेंदी नहीं होगी, दो से तीन मिनट की वीडियो होगी। अगर पसंद आएगी तो लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर नया सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहती हैं। तो चलिए टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, चलते हैं अपने कंप्यूटर के सामने और वहाँ पे स्टेप बाय स्टेप सेटअप करके देखते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको मैं बता दूं, सबसे पहले हमें एक रिक्वायरमेंट होगी एक कीबोर्ड की। अब देखिए, कीबोर्ड की रिक्वायरमेंट इसलिए होगी क्योंकि ये एक इनपुट डिवाइस है, वो तो हमें चाहिए ही चाहिए, और ये माउस चाहिए, यानी कि ये दो चीज़ें हमें ज़रूर चाहिए अगर हम लोगों को कंप्यूटर सीखना है या फिर चलाना है या उसका सेटअप करना है तो भी मैं बताने वाला हूँ। एंड ये आपके पास स्पीकर अगर लेते हैं आप, ठीक है, ये लें या बड़ा लें तो भी ठीक है, ये नहीं रहेगा तो भी ठीक है। आपके कंप्यूटर में हो सकता है इनबिल्ट स्पीकर हो या फिर आप हेडफोन का यूज करना चाहें तो कर सकते हैं। एंड then मैं आपको बता दूं, इस तरह की कुछ केबल चाहिए, दो पावर केबल चाहिए होती है, एक हमारे मॉनिटर में लगेगी, एक हमारे सीपीयू में लगेगी। अब हो सकता है कि आपके मॉनिटर में एडाप्टर लगे तो एक ही केबल चाहिए एंड सीपीयू के लिए बस चाहिए। एंड then उसके बाद आपको वीजीए चाहिए। वीजीए में दोनों साइड इसी तरह से रहता है, एक आप अपने मॉनिटर में लगाएंगे और एक सीपीयू में, तो ये दोनों कनेक्ट होकर डिस्प्ले देंगे। एंड आपको मैं बता दूं, हो सकता है कि आपके मॉनिटर या सीपीयू में वीजीए ना लगे तो आप एचडीएमआई केबल लगा सकते हैं। आपको स्क्रीन पे दिख रही है एचडीएमआई केबल कैसी होती है, अगर आपको ना पता हो तो। तो चलिए मैं आपको फटाफट इसका सेटअप करना बताता हूँ। तो देखिए, सेटअप करने के लिए कुछ नहीं करना है, हमें सबसे पहले सीपीयू को टर्न कर लेना है एंड then यहाँ पे हमें पावर इसकी कनेक्ट कर देनी है। तो देखिए, हमने सीपीयू को पावर कनेक्ट कर दिया है एंड वीजीए का जो एक साइड है वो भी हम सीपीयू में अपने लगा देते हैं कुछ इस तरह से। थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूं, देखिए वीजीए को यहाँ पे लगाना है सीपीयू में। अगर आपका एचडीएमआई रहेगा तो वो यहाँ पे लगेगा, आपको नीचे दिख रहा है। उसके बाद यहाँ से आपको वीजीए केबल है तो टाइट कर देना है। एचडीएमआई केबल में तो टाइट करने का कोई ऑप्शन होता नहीं है। तो फ़िलहाल मैंने इसको यहाँ से टाइट कर दिया है। एंड then यहाँ से अब आप चलिए इनपुट डिवाइस को हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे माउस है, तो यहाँ के माउस को यूएसबी के थ्रू कनेक्ट कर लीजिए। सेम उसी तरह से आपको कीबोर्ड को भी कनेक्ट कर लेना है, आपको कीबोर्ड को भी यूएसबी के थ्रू कनेक्ट कर लेना है। देखिए मैं कनेक्ट करना बता रहा हूँ आपको, फिर उसके बाद आप अपने हिसाब से इसको रख के यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए फ़िलहाल मैंने अपने सीपीयू में इतनी चीज़ें कनेक्ट कर ली हैं एंड यहाँ पे मैं स्पीकर को भी कनेक्ट करना चाहता हूँ। तो स्पीकर कनेक्ट करना मैं आपको बता दे रहा हूँ। स्पीकर आप यूएसबी स्पीकर है तो यूएसबी आप यहाँ पे लगा दीजिए, मतलब यूएसबी में। एंड then यहाँ पे बीच वाले में आपको लगाना है। देखिए साइड वाला माइक्रोफोन का होता है, बीच वाला स्पीकर या हेडफोन के लिए होता है। तो फ़िलहाल तो आप देख सकते हैं मैंने सीपीयू में कनेक्शन दे दिया है। अब चलिए हम लोग मॉनिटर में भी कनेक्शन दे देते हैं एंड then उसके बाद ऑन करके भी देखते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोगों ने सीपीयू का कनेक्शन कर लिया था। अब मॉनिटर का कनेक्शन करने के लिए इसको टर्न करना है एंड यहाँ पे आपको बैक साइड में दिख जाएगा, एक साइड आपका पावर वाला रहेगा, पावर अडेप्टर से होगा तो अडेप्टर से, एंड अनदर साइड आपको दिखेगा यहाँ पे वीजीए। वीजीए नहीं होगा तो एचडीएमआई। अब ज़रूरी नहीं है नीचे ही हो, अगर आपका हो सकता है ये डेल का मॉनिटर है तो इसमें अक्सर नीचे रहता है, आपका यहाँ पे बैक साइड में भी हो सकता है। तो फ़िलहाल यहाँ पे हम लोग उसको कनेक्ट करते हैं। देखिए थोड़ा सा आराम से आपको करना है, जल्दबाजी नहीं करनी है, नहीं तो हो सकता है कि ये डैमेज भी हो जाए मॉनिटर अगर आपका इसमें कहीं बल प्रयोग हो गया तो। तो आप इसको बिल्कुल आराम से करें। सो फ्रेंड्स यहाँ से मैंने पावर को लगा दिया है। अब यहाँ पे मैं वीजीए केबल भी लगा देता हूँ। एंड वीजीए लगाने के बाद आपको ये स्क्रू टाइट कर देना है ताकि वीजीए हिले ना, नहीं तो हिलेगी तो हो सकता है कि आपके स्क्रीन का कलर डिसकलर हो जाए, मतलब दूसरे कलर में दिखने लगे, या फिर कोई और भी इशू हो, हो सकता है। तो उसको टाइट कर देना बेटर है। तो फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कर दिया है, पूरा कनेक्शन दे दिया है आपके सामने। तो चलिए अब हम लोग इसको ऑन करके देखते हैं। तो देखिए ऑन करने के लिए हम लोगों को कुछ नहीं करना है, सिंपली पावर बटन को प्रेस करना है। एंड यहाँ से मैंने पावर बटन को प्रेस किया तो हमारा जो सिस्टम है वो ऑन हो गया है। लेकिन फ़िलहाल मैं अपने मॉनिटर को ऑफ़ किया था, तो यहाँ से मैं मॉनिटर को ऑन करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो सिस्टम है वो ऑन हो गया है। तो इस तरह से आप भी अपना सेटअप कर सकते हैं और नया कंप्यूटर आप लेने वाले हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में।